Hello student, class 5th, good morning all of you. Today we will study chapter number 16. Chapter name is marathon की दौड़। आज हम हिंदी रीडर का चैप्टर 16 पढ़ेंगे। चैप्टर का नाम है मैराथन की दौड़। यह इस कहानी में हमें यह बताया गया है कि देश की स्वतंत्रता के प्रति अपने प्राणों की बाजी लगाने वाले ऐसे बहादुर युवक की कथा का वर्णन किया है, जिसने अपने देश की स्वतंत्रता के लिए मार्ग की बाधाओं को डटकर सामने किया। तो यानी कि इसमें एक ऐसे युवक को बताया गया जिसने अपने देश को आज़ाद कराने के लिए, उसकी आज़ादी के लिए अपने प्राणों की बाजी लगा दी और अद्भुत कार्य किया। सो लेट्स we start. बहुत पहले से ही यूनान के लोग खेलकूद में बहुत रुचि रखते थे। तब यह देश कई छोटी छोटे पहाड़ी राज्यों में बटा हुआ था। यूनान में ओलंपस नाम का एक पर्वत था, जिसकी तलहटी में प्रतिवर्ष खेलकूद होते थे। उसमें सभी राज्यों के खिलाड़ी शामिल होते थे। इन्हीं खेलकूदों को ओलंपिक कहते थे। इसी के नाम पर अंतर्राष्ट्रीय खेलकूद प्रतियोगिता का नाम भी ओलंपिक रखा गया। इसमें विविध प्रकार के खेलकूद होते हैं। ओलंपिक में सबसे लंबी दौड़ 41 किलोमीटर 41 किलोमीटर से अधिक, कुछ अधिक की होती है। इसका एक विशेष कारण है। तो इसमें बताया गया जो यूनान के लोग थे वो पहले खेलकूदों में बहुत दिलचस्पी रखते थे, बहुत ज़्यादा खेलकूद करते थे। और एक पहाड़ के नीचे एक मैदान था, वहाँ पर वो हर साल खेलों का आयोजन करते थे। उस पहाड़ का नाम ओलंपियस था और और उसी के नाम पे वो जो खेल होते थे उनको ओलंपिक कहा जाता। आज भी जो ओलंपिक होते हैं वो उन्हीं के नाम पे होते हैं। तो उसमें बहुत सारे खेल कूद होते थे, दौड़ना, उच, उच, लंबी कूद, ऊँची कूद, भाला फेंकना, तो बहुत ये बहुत अलग अलग तरह के खेल होते थे। और जो सबसे लंबी दौड़ होती थी वो एक फोर्टी वन किलोमीटर से कुछ ज़्यादा की होती थी। और उसका क्या कारण है वो अभी हमें बताया गया है आगे। बहुत दिनों पहले की बात है, ईरान का शक्तिशाली राजा द्वारा यूनान से यूनानियों से नाराज हो गया। उसने एक बड़ी सेना लेकर यूनान पर चढ़ाई की तैयारी की। उसके मार्ग में एथेंस नाम का राज्य पड़ता था। यूनान पर आक्रमण करने के लिए एथेंस को जीतना जरूरी था। अब क्या हुआ, यूनान के बराबर में ईरान है, तो ईरान जो है वो यूनानियों से क्या हो गया, नाराज हो गया और उसने यूनान पे चढ़ाई कर दी, उस पर हमला कर दिया। यूनान पे आक्रमण करने के लिए एथेंस को जीतना जरूरी था। अब यूनान जाने के लिए एथेंस में एथेंस को जीतना जरूरी था, क्योंकि उसी के होते हुए वो यूनान जा सकता था। दारा की सेना ने समुद्र पार कर लिया था। वह एथेंस की भूमि पर था। एथेंस निवासियों को जब यह समाचार मिला था दारा ने एथेंस में प्रवेश कर लिया तो वे बहुत चिंतित हुए। वे जानते थे कि दारा की सेना बहुत बड़ी है। उन्होंने यूनान के एक अन्य सबल राज्य स्पार्टा से सहायता मांगने का निश्चय किया, क्योंकि स्पार्टा के वीरों का समान योद्धा उस समय संसार में कहीं नहीं थे। किंतु उनके सामने एक विकट समस्या थी। स्पार्टा एथेंस से एक सौ बानवे किलोमीटर दूर दक्षिण में था। पहाड़ी जमीन थी, ऊंची नीची, समय कम था, घोड़े पर भी वह नहीं जा, जाया जा सकता था, मात्र पैदल ही पहुंचा जा सकता था।
अब जब वो एथेंस में पहुँचा तो एथेंस के लोगों को बड़ी चिंता हुई कि जो दारा है बड़ा शक्तिशाली राजा है और इससे हम कैसे जीत पाएँगे। तो उन्होंने अपने पड़ोसी राज्य स्पार्टा नाम का जो राज्य था, वहाँ के राज्य से सहायता मांगने के लिए सोची। लेकिन समस्या ये थी कि वो जो स्पार्टा था वो बहुत दूर था 192 किलोमीटर था और पहाड़ी रास्ता था, ऊँचा नीचा रास्ता था, घोड़े से भी नहीं जा सकता था, समय बहुत कम था क्योंकि जो दारा की सेना थी वो एथेंस तक आ पहुँची थी। अब वहाँ पर एक ही उपाय था कि कोई पैदल ही जाए, क्योंकि घोड़ों से इसलिए जाए क्योंकि वो पहाड़ी रास्ता था, उबड़ खाबड़ था। पर यह संदेश लेकर इतनी दूर जाएगा कौन? क्योंकि उनको विश्वास था कि संदेश मिलते स्पार्टा वाले अवश्य सहायता करेंगे। कई नवयुवक संदेश ले जाने के लिए तैयार हो गए, परंतु इस काम की ज़िम्मेदारी ज़िम्मेदारी फिडिपिस नाम के एक बहादुर युवक को सौंपी गई। वह युवक उस वर्ष की ओलंपिक की दौड़ों में यूनान में प्रथम आया था। तो बहुत सारे लोग जो थे, लड़के थे जो थे, उन्होंने, युवक जो थे, उन्होंने कहा कि हम ये संदेश लेके वहाँ जाएँगे, लेकिन संदेश ले जाने की ज़िम्मेदारी किसको सौंपी गई? जो उस साल दौड़ में प्रथम आया था, उसका नाम था फिडिपीज। फिडिपीज जानता था कि यह काम कठिन है, परंतु देश की स्वतंत्रता के लिए वह अपने प्राणों की बाजी लगाने को तैयार हो गया। मार की बाधा और कष्टों के सहते हुए वह दो दिन और दो रात लगातार भागता रहा। उसके पाँव में छाले पड़ गए, उसका शरीर थककर चूर हो गया। मैं आराम नहीं करूँगा, मेरा देश परतंत्र नहीं होगा, मैं एक क्षण भी नहीं रुकूँगा, यही सोचता हुआ अड़तालीस घंटों से कम समय में स्पार्टा पहुँच गया। अब जब फिडिपीज ये जानता था कि उसे दौड़ के ही जाना पड़ेगा क्योंकि समय कम था, तो वो दो दिन और दो रात लगातार दौड़ा और अड़तालीस घंटों में स्पार्टा पहुँच गया। उसे उसके पैरों में छाले पड़ गए और उसका शरीर जो था वो थक के थक के बिल्कुल चूर हो गया। फिडिपीज ने हाँफते हुए कहा, ईरान ने यूनान पर आक्रमण कर दिया, उसकी सेना समुद्र के किनारे मैराथन के पास उतर रही है। एथेंस वालों ने सहायता मांगी है, यदि सहायता ना मिली तो सारा यूनान दास बन जाएगा। शीघ्रता करो। स्पार्टा वालों ने बहुत शीघ्र पहुँचने का आश्वासन दिया। थोड़ा सा विश्राम करके वह वीर साहसी संदेश को लेकर दौड़ पड़ा। एथेंस निवासी उस संदेश को सुनकर बहुत उत्साहित हुए। एथेंस की सेना द्वारा को रोकने के लिए मैराथन की ओर चल पड़ी। थका मांदा फिडिपीज भी अपना फिडिपीज भी अपना भाला और भारी डाल लेकर युद्ध में शामिल हुआ। घमासान युद्ध के बाद स्पार्टा की सेना के आने से पूर्व ही एथेंस की सेना ने दारा को पराजित कर दिया। अब वो जो स्पार्टा के लोग थे उन्होंने कहा, ठीक है, हम आपकी सहायता करेंगे और हम जल्दी से जल्दी एथेंस पहुँचने की तैयारी करते हैं। तो वो जो लड़का था फिडिपीज, वही संदेश लेके दोबारा अपने देश आया दौड़ता हुआ। अब वो थक के बिल्कुल चूर हो गया था। जब उसने आके बताया तो जो एथेंस के लोग थे उन्हें थोड़ी सी ऊर्जा मिल गई लड़ाई लड़ने की कि स्पार्टा के लोग हमारी मदद के लिए आएँगे। तो वो भी एथेंस मैराथन के मैदान में उसके ईरान की सेना से युद्ध करने के लिए चले गए। फिडिपीज भी चला गया, थका हुआ था, भयंकर युद्ध हुआ और एथेंस के लोगों ने ईरान के लोगों को, दारा की सेना को पराजित कर दिया, हरा दिया।
फिडिपीज को फिर एक महान दायित्व सौंपा गया कि वह शीघ्रता से जाकर यह खुशी का समाचार एथेंस निवासियों को पहुँचा दे। मैराथन और एथेंस के नगर के बीच में 35 किलोमीटर की दूरी थी। थका होने पर वह दौड़ा। एथेंस तक पहुँचते पहुँचते उसे पाँव लड़खड़ा गए थे। नगर के फाटक बंद थे। उसने ऊँची आवाज़ में कहा, एथेंस की विजय हुई, फाटक खोलो, खुशियाँ मनाओ। उसकी आवाज़ को पहचाना नगर निवासियों ने फाटक खोल दिया, लेकिन उसने देखा कि फिडिपीज के पाँव कारे थे, उसका मुँह सूख गया था। बहुत धीमी आवाज़ में उसने कहा, हम जीत गए, ईरानी हार गए, यूनानी स्वतंत्र रहेंगे। इतना कहकर वह वीर गिरा और फिर कभी ना उठा। इस महान बलिदान के कारण फिडिपीज का नाम अमर है। आज भी ओलंपिक की सबसे लंबी दौड़ को मैराथन दौड़ कहते हैं। तो जब एथेंस के लोग ईरान ईरान की सेना से जीत गए तो फिर वहाँ उसके सेनापति ने, एथेंस के सेनापति ने फिडिपीज से कहा, जाके शहर में बता दो कि हम जीत गए हैं और ईरानी हार गए हैं। अब वो वहाँ से जो शहर था जहाँ पर लड़ाई हो रही थी, वो शहर जो था वो इकतालीस फोर्टी वन किलोमीटर दूर था। वो भागता हुआ आया और ये कह के कि हम जीत गए हैं, ईरानी हार गए हैं और हम स्वतंत्र रहेंगे, यानी कि हमेशा आज़ाद रहेंगे। और इतना कह के वो थका हुआ था तो वो गिर गया, उसके प्राण चले गए, वो वीर गति को प्राप्त हो गया। तो उसके महान बलिदान के कारण फिडिपीज को आज भी यूनान के लोग, एथेंस के लोग हमेशा याद करते हैं और ओलंपिक के नाम से ही आज ओलंपिक गेम होते हैं। और जो सबसे बड़ी दौड़ होती है 41 किलोमीटर की, क्योंकि वो लड़ाई के मैदान से और अपने शहर तक दौड़ा था तो वो 41 किलोमीटर का था, इस वजह से वो 41 किलोमीटर की दौड़ आज मैराथन दौड़ होती है। तो ये जो चैप्टर था इसके आपको क्वेश्चन आंसर, शब्दार्थ, सही विकल्प, रिक्त स्थानों की पूर्ति, उचित मिलान, एक या दो शब्द में उत्तर दीजिए। सारी एक्सरसाइज आप अपनी नोटबुक में करेंगे, पीडीएफ में आपको सेंड कर दी जाएँगी। Thank you, have a nice day.